Hi friends, welcome to MKV special tech education. तो my dear friends, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में वर्क असिस्टेंट की पोस्ट के लिए जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया था उसकी कट ऑफ रिलीज़ कर दी गई है और आंसर की भी आ चुकी है। तो my dear friends, cut off और आंसर की के बाद हम बात करेंगे Result के बारे में। तो अभी फ़िलहाल Result का कोई अपडेट नहीं आया हुआ है। जैसे ही Result के बारे में कोई जानकारी आएगी हम सबसे पहले आपको बताएंगे। तो इसके अलावा कट ऑफ और आंसर की की हम बात करने वाले हैं। तो चलिए, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, वर्क असिस्टेंट की पोस्ट के लिए जो है बार्क द्वारा अपडेट किया गया नोटिस है कि स्टेज वन में जिन कैंडिडेट्स ने हिस्सा लिया था या एग्ज़ाम दिया हुआ था, वे कैंडिडेट स्टेज टू के लिए अगर क्वालिफाई होते हैं तो उन्हें रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर मेल किया जाएगा और इंटीमेट किया जाएगा कि वे स्टेज टू के लिए योग्य हैं। इसके अलावा कट ऑफ की हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप कैटेगरी वाइज कट ऑफ देख पा रहे हैं। कट ऑफ मार्क यहाँ पर आपका पेपर 150 मार्क्स का हुआ था, क्योंकि 50 क्वेश्चन आपके पूछे गए थे और आपके प्रत्येक जो क्वेश्चन है वो तीन अंक के थे, यानी आपका टोटल मिलाकर 150 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर था। तो 150 आउट ऑफ 150 में आपके कट ऑफ मार्क्स की हम बात कर लेते हैं। जनरल कैटेगरी वाले जो कैंडिडेट्स हैं 138 मार्क्स उनका कट ऑफ गया है। ईडब्ल्यूएस जो है उनका 135 जो है कट ऑफ गया है। ओबीसी की अगर हम बात करें तो 134 जो है ओबीसी वाले कैंडिडेट्स का कट ऑफ गया हुआ है, जबकि एससी के कैंडिडेट यहाँ पर 137 इनका कट ऑफ गया हुआ है और एसटी के कैंडिडेट की अगर हम बात करें तो 128 जो है उनका कट ऑफ गया हुआ है। पीडब्ल्यू के पीडब्ल्यूडी के कैंडिडेट्स का कट ऑफ 117 यहाँ पर गया हुआ है। तो यहाँ पर अलग-अलग कैटेगरी वाइज कट ऑफ हमने आपके साथ डिस्कस किया हुआ है। अगर आपने work assistant stage first exam दिया हुआ है और आपके इतने मार्क्स आ रहे हैं तो आप जो है स्टेज टू यानी एडवांस टेस्ट के लिए अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। आपको एक और बात बता देते हैं कि स्टे जो आपका एड स्टेज टू वाला एग्ज़ाम होना है यानी एडवांस टेस्ट होना है, उसमें क्या-क्या पूछा जाएगा, कैसे आपकी एग्ज़ाम प्रोसेस रहेगी, जबकि कितने कैंडिडेट्स उस एग्ज़ाम में बुलाए जाएंगे, तो ये सारी जानकारी आपको आगे वीडियो में मिलने वाली है। तो सो गाइज लास्ट तक बने रहिए। इसके अलावा यहाँ पर आंसर की भी रिलीज़ कर दी गई है। तो आंसर की की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर आप Watsapp Group को भी ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने अभी तक नहीं किया हुआ है तो वहाँ लिंक दी गई है, वहाँ पर जाकर आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे आपको आगे आने वाली सभी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिल जाएगी। तो चलिए, आ, हमने ऑलरेडी आपसे बात कर चुका है कट ऑफ के बारे में और आंसर की के बारे में। तो अब हम बात कर लेते हैं आपके एडवांस टेस्ट यानी स्टेज टू के बारे में।
तो डियर फ्रेंड्स, ये आपके हम नोटिफिकेशन पर आ चुके हैं और यहाँ पर फरवरी में जो आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया था वर्क असिस्टेंट का, टोटल पोस्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपका 74 पोस्ट यहाँ पर थी वर्क असिस्टेंट की पोस्ट के लिए, है ना। तो यहाँ पर अलग-अलग कैटेगरी वाइज जो है पोस्ट डिफाइन की गई हैं। इसके अलावा हम यहाँ पर आपको मेन चीज़ बताने वाले थे कि जो वर्क असिस्टेंट है उसका एडवांस टू यानी स्टेज सेकेंड कैसे रहने वाला है, एडवांस टेस्ट जो है कैसे रहने वाला है। तो यहाँ पर आप सिलेक्शन प्रोसीजर में जाइएगा, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि सिलेक्शन प्रोसीजर में आपने स्टेज फर्स्ट यानी प्री टेस्ट या प्रीलिमिनरी टेस्ट तो दे चुका है, जिसमें आपके जो है 50 मल्टी चॉइस क्वेश्चंस ये अवेलेबल थे। तो अब आप स्टेज टू के लिए अगर योग्य पाए जाते हैं यानी एडवांस टेस्ट के लिए आपको बुलाया जाता है, तो आपके कौन-कौन से यहाँ पर क्वेश्चंस कहाँ-कहाँ से पूछे जाएंगे। तो देखिए, स्टेज वन में आपने 50 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे गए थे, वन आवर का आप टू आवर का ड्यूरेशन था, ठीक है। अभी स्टेज टू में यहाँ पर क्या होना है, स्टेज टू में भी आपके 50 मार्क्स या 50 क्वेश्चंस नंबर ऑफ पूछे जाएंगे, यानी 50 क्वेश्चन आपको स्टेज टू में पूछे जाने हैं। 15 क्वेश्चन जो हैं आपके मैथमेटिक्स से आएंगे, 15 क्वेश्चन साइंस से आएंगे और जनरल अवेयरनेस से 10 क्वेश्चन आपके यहाँ पर पूछे जाने हैं, जबकि बेसिक इंग्लिश भी यहाँ पर आपको 10 अंक की पूछी जाएगी। कुल मिलाकर आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस 50 हो जाएंगे, मार्क्स जो हो जाएंगे 150 हो जाएगा। प्रत्येक क्वेश्चन 3 अंक का होगा और एक अगर आप एक क्वेश्चन सही करते हैं तो 3 अंक मिलेंगे, जबकि अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपका एक अंक यहाँ पर डिडक्ट कर लिया जाएगा। तो यहाँ पर स्टेज टू का ये सिलेबस था, ये क्वेश्चन पेपर का पैटर्न था। इसके अलावा यहाँ स्टेज टू की मेरिट के आधार पर ही आपका फाइनल सिलेक्शन किया जाना है। यहाँ पर मेंशन किया गया है कि candidate with lower negative marks in stage two to be placed higher on the merit list, यानी जिन कैंडिडेट्स का कम नेगेटिव मार्क्स होगा वह मेरिट में ऊपर स्थान पाएंगे। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं, तो आपको इतना ध्यान में रखना है कि आपका स्टेज टू में कैसे सिलेक्शन होगा, कैसे आपको बुलाया जाएगा। तो बुलाया जाएगा, आपको रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर मेल आ जाएगा। और इसी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट के लिए आप बने रहिए हमारे साथ, हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए, क्योंकि आपको सभी गवर्नमेंट जॉब की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन हम आप तक सबसे पहले पहुंचाते हैं। ट्रेड थ्योरी के वीडियोस, आईटीआई के ट्रेड थ्योरी के सभी वीडियोस हमारे चैनल पर उपलब्ध हैं। सो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपके लिए यह वीडियो हेल्पफुल रही है तो वीडियो को लाइक करें। थैंक्स।